नमस्कर दोस्तों अगर आपको याद हो तो मालूम होगा 2017 महाराष्टा एलेक्शन से पहले 24 दिसंबर 2016 को परधान मंत्री मोदी जी दवारा सिवाजी महाराज की वर्ल्ड टॉलिस्ट स्टैचू के रूप में एरेबियन सी में फाउंडिशन इस्टॉन रखा था ऐसे में सव लगे तो लाइक करके दोस्तों में भी शेयर करना तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं सिव इसमारक मेमोरियल पार सिव इसमारक बेसिकली एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो 17 सेंचूरी के महान मारा ठाकिंग छत्रपदी सिवाजी महराज पर डेडिकेटेड है इस पूरे मेमोरियल पार को 15 एकर जमिन में एरेबियन सी के एक मैनमेड आइलेंड में प्लैन किया गया था जो कि राजभाउन से 1.5 किलोमेटर नरिमन पॉइंट से 3.2 किलोमेटर और गिरगाउं चोपार्टी से 3.6 किलोमेटर दूरी पर एक मैनमेड आइलेंड पर प्लैन कि दिया गया हाला कि वहाँ पर भी इंप्लिमेंट नहीं हो सकी और तक 25 में एरेबियन सी में बनाने का आइडियाज आया आने के बाद रीसर्च और स्टुडी करने का काम किया जाने लगा जो कि स्टैचू परिसर 15 एकड एरिया में प्लैन किया गया था जिसका डिजाइन आर्किटेक राम भी सुतार जी दवारा तयार किया गया था जो बेहद ही खुबज़ुत और फ्यूचिरिस्टिक के रूप में तयार किया गया है प्लान के तहर घोडे पर स्वार हाथ में तलवार ये सिवाजी स्टैचू को 212 मिटर हाइट के रूप में डिजाइन किया गया था जो कि बेहद ही फ्यूचिरिस्टिक और बहुती सांदर तरीके से बनाया जाना था जैसा कि आप हमारी वीडियो में भी देख पारें हूब हूब इसे इसी तरह से डिजाइन किया गया है जा दुख की बात यह है कि यहाँ अभी तक किसी भी तरह की कंस्ट्रक्शन नहीं हुई कुछ अगर मीडिया रिपोर्ट के अकोडिंग बात करूं तो 2018 में एल एंटी दवारा कंस्ट्रक्शन को सुरू किया गया था बट 2019 में कोरोना पेंडमिक आगी जिसके बाद कंस्ट्रक् पाई ऐसे में बात जो भी हो अभी जो रियालिटी है वह यहाँ पर किसी भी तरह की कंस्ट्रक्शन नहीं हो रही है ना ही इससे जुड़ी कोई अपडेट्स है ऐसे में सवाल आता है क्या सिवाजी समारक मेमोरियल पार्क जो की दुनिया की टॉलिस स्टैचू के रूप मे एरेबियन सी में प्लैन किया गया था वह केंसल वह फेल हो गया तो बेसिकली मुझे परसनली लगता है कि अभी कुछ भी कहना जल्द बाजी होगा क्योंकि ऑफिसल्स के तरफ से केंसलेशन का कोई भी खवर नहीं आई है ऐसे में हम सभी उमीद करेंगे कंस्ट्रक्शन यह इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं आपका इस पर क्या भी होए क्या लगता है कभी बन पाएगा या बस पेपर और फायलों में ही घुमता फिरेगा मुझे परसनली लगता है कि 2017 एलेक्शन को देखते वे इस एक पॉलेटिकल इस्टंट के रूप में 2016 में प्रोजेक्ट क जाएं दोस्तों